घिया की ऐसी नई रेसिपी क्या बनाएँ या फिर घिया की कौन सी सब्ज़ी ऐसी बनाएँ जो फटाफट से बन जाए और एकदम टेस्ट भी बढ़िया होना चाहिए। तो यहाँ पे घिया वैसे ही बनने वाला है, घिया ले लिया है मैंने। तो ये लौकी जो भी आप बोलते हैं, कद्दू अलग अलग क्षेत्र में अलग भाषा में बोलते हैं। तो यहाँ पे मैं घिया ले ली हूँ और छील लिया है, कट कर लिया है दोनों तरफ़ से। ये थोड़ा हार्ड हो चुका था। अगर घिया सूख जाता है ना और तोरी भी सूख जाती है, कोई भी सब्ज़ी सूख जाती है, थोड़ा लेट हो जाते हैं दो से चार दिन, तो उसकी अलग तरह की ट्रिक्स और बहुत ही टेस्टी मैं लेके आती रहती हूँ। बने रहिए मेरे चैनल के साथ और वीडियो आप देख रहे हैं, ज़्यादा शेयर करें और वीडियो के ऊपर लाल सब्सक्राइब है, इसे आप ब्लैक करें और साथ ही बेल आइकन की घंटी प्रेस कर लें, ये बिल्कुल फ्री है। कमेंट प्यारा सा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये एक ग्रेटर लेके उसकी मदद से छील इसे मैंने घिस लिया है। तो मैंने इस कद्दूकस करने के बाद घिया को अब मैं थोड़ी सी इसमें प्याज भी कद्दूकस करने वाली हूँ। तो देखिए इतना हो गया है, थोड़ा सा था, करीब एक किलो से कम था, तीन पाव के करीब था ये। तो यहाँ पे मैंने फ्रेश प्याज ले ली है और इसमें से मैं तीन हिस्से में इस्तेमाल करने वाली हूँ। मैं इतनी सारी प्याज नहीं डालने वाली हूँ, ज़्यादा मसाले मैं नहीं डालती हूँ कोई भी सब्ज़ी में, और ज़्यादा मसाले अच्छे नहीं रहते हैं। तो इस तरह से हम चुटकी भरी डालते हैं, वो भी घर का बना मसाला जो गर्म होता है, गर्म भी मैं इस्तेमाल नहीं करती गाइस। तो यहाँ पे मैं आधी प्याज काट कर लूँगी छीलने के बाद, और ये पहले मैंने धो के रखी थी। कोई भी सब्ज़ी लें आप, साबुत ही धो लें तो बहुत ही अच्छी बात है। जैसे कि आप सभी जानते हैं सब्जियों को साबुत धोना चाहिए और कट करके धोते हैं तो उसमें कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आधा उसका रसायन लिकड़ जाता है पानी में। यहाँ पे मैंने आधी प्याज को पहले कट कर लिया है, उसे दो बार मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ, कैसे वो देखते रहना। यहाँ पे मैं इसे घिस लूँगी क्योंकि इससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा बढ़ जाने वाला है हमारी रेसिपी का। तो यहाँ पे मैं इस सारी प्याज को घिस ली हूँ इस तरह से, बहुत ही सिंपल आसान तरीके से ये प्याज घिस गई है हमारी। ये देखिए मैंने सारी प्याज को घिस लिया है आधी को, और आधी प्याज मैंने इस तरह से यहाँ पे रखी है। अब देखिए मैं उसका क्या करने वाली हूँ, एक ही प्याज से मैं तीन बार डालने वाली हूँ। देखिए यहाँ तो मैंने कस के डाल ली है और इसमें से आधी प्याज को मैं बारीक बारीक चॉप कट कर लूँगी इस तरह से। इसे मैं कहाँ यूज़ करूँगी आप देखते रहना। अगर आप समझ रहे हैं तो पहले ही आप कमेंट कर दें और वीडियो आप पूरी देखें, बीच में छोड़ के ना जाएं। बहुत ही अच्छी और क्रिस्पी और बिल्कुल सॉफ्ट ये रेसिपी बनने वाली है, बिल्कुल भी गुठली और बिल्कुल भी हार्ड नहीं होगी रेसिपी, एकदम टेस्टी बनने वाली है, चटपटी एकदम बढ़िया वाली। तो यहाँ पे मैंने आधी को कट कर लिया है आधी में से।
एक प्याज में से तीन हिस्से किए हैं। तो यहाँ पे मैं मिक्सी में थोड़ा ये जो हरी मिर्ची लाल हो रही थी रखी हुई, उसे इस्तेमाल करूँगी। इनका टेस्ट बहुत अच्छा है। ये मैंने प्याज डाली, लहसुन डाला, हल्दी, मिर्च, धनिया और यहाँ पे मैंने चुटकी भर डाल लिया है हींग भी। तो प्याज, लहसुन और ये सूखी मिर्च जो सूख गई थी, इनका टेस्ट अच्छा हो जाता है यहाँ पे। और मैंने इसे पीस लिया है। तो पीसने के बाद यहाँ पे मैंने जीरा भी डाला था चुटकी भर इसमें, आप चाहें जो वो डाल सकते हैं, आप टमाटर भी डाल सकते हैं, बट इसमें टमाटर की कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे मैंने घिसी हुई प्याज और घिया के ऊपर डाल लिया है हरा धनिया और थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक, ज़्यादा नमक नहीं लेना। बेसन इसे एक जगह मैंने मिक्स कर लिया। ऐसे फिंगर्स की मदद से मिक्स करने के बाद मैं आपको पहले बॉल्स में कन्वर्ट करके दिखा रही हूँ। बॉल्स में मैं बदल के दिखा रही हूँ आपको, ये बॉल्स बना लेनी है इस तरह। वैसे तो साथ के साथ भी यहाँ पे बॉल्स बना के इस तरह से, और देखिए गोल ना रहने दें आप इस तरह से, जैसा पेड़ा रहता है ना गोल एकदम बॉल के तरह, जैसे बॉल का साइज़ होता है वैसा ना बनाएँ, क्योंकि वो अंदर से अच्छा नहीं रहता और जल्दी पकता भी नहीं है, जल्दी फ्राई होने में टाइम लगता है, जल्दी नहीं हो पाता। और फ्राई करने के लिए फिर तेल भी ज़्यादा चाहिए, तो मैंने इस तरह से सारी बॉल्स बना ली हैं और बीच में से टिप कर लिया है हाथों की मदद से, फिंगर से मैंने टिप करके देखिए इस तरह से मैंने बना लिया है इन्हें। थोड़ा सेफ दे दें, जैसे टिक्की की तरह होता है, टिक्की की तरह सेफ दे के, और थोड़े ही तेल में यहाँ पे मैंने ज़्यादा हाई मैंने फ्लेम नहीं रखा है और ज़्यादा मंदा भी मैंने गैस को नहीं किया है। मीडियम साइज़ की आपको रखनी है फ्लेम को। और यहाँ पे इस तरह से देखिए थोड़े ही ऑयल में हम फ्राई करते जाएंगे, इस तरह से डालेंगे आराम से, हाथ ना जल जाए, बहुत आराम से डालना है आपको, धीरे से देख के। ये फ्राई करने वाला जो काम होता है ना, थोड़ा बहुत ही सावधानी से बरतना चाहिए आप सभी को। तो यहाँ पे हम अपने कोफ्ते को इस तरह से पलट लेंगे कुछ समय के बाद, जैसे कि ये नीचे से सिकते जा रहे हैं वो अलग ही पिछान हो जाती है। तो इस तरह से हम एक तरफ से फ्राई हो चुके हैं, दूसरी तरफ इन्हें बदल दिए हैं। और अब दूसरी तरफ बदलने के बाद भी एक मिनट हो गई है, एक मिनट में अच्छे से फ्राई हो गए हैं, क्योंकि ये गोल नहीं है बॉल की तरह, ये बॉल शेप में नहीं है, आ, एकदम ये मैंने टिक्की शेप में बनाए हैं, जो आलू की टिक्की होती है बिल्कुल वैसे ही, पर छोटे बहुत बनाए हैं।
यहाँ पे देख सकते हैं, शायद आप भी ऐसे ही बनाते होंगे। तो यहाँ पे एकदम जालीदार ये सॉफ्ट हो गया अंदर और मैंने बेसन भी थोड़ा ही डाला था क्योंकि मेरे पास थोड़ा बेसन था तो मैंने थोड़ा ही घिया था और थोड़ा सा ही बेसन मैंने डाला है और थोड़े से बेसन में ही देखिए कोई भी एक भी कोफ्ता हमारा फट नहीं रहा है। आप देख सकते हैं इसमें बेसन बहुत कम है। क्या होता है कि बेसन बहुत डालते हैं ज़्यादा बहुत से लोग और फिर वे हो जाती हैं एकदम गांठ सी होते हैं ना, एकदम गोली सी, पत्थर की सी गोली हो जाते हैं जो कोफ्ते होते हैं, वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। यहाँ पे आप देख सकते हैं, दिखने में ही लग रहा है बेसन बहुत कम है। जो ये लच्छे चमक रहे हैं आपको, घिया के लच्छे अलग ही चमक रहे हैं लौकी के हमारे। ये भी मैं इस तरह से पलट लूँगी पलटे की मदद से और ये भी फ्राई
ये भी फ्राई होने ही वाले हैं। तो मैं Sunita kitchen gardening मेरे चैनल में हर प्रकार की वीडियोस आपको मिले सबसे पहले नोटिफिकेशन वो भी फ्री में। तो आप जल्दी करें सब्सक्राइब जो देख रहे हैं वीडियो के नीचे कोने में और बेल आइकन की घंटी आप करें ज़रूर प्रेस। ये बिल्कुल फ्री है वीडियो, ज़्यादा share करें व्हाट्सअप, मैसेजर, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे। और यहाँ पे देखिए इस तरह से आपको अपने अंगूठे से फिंगर पे रख के ये कोफ्ता बनाना है, थोड़ा सा फैला के, जैसे मैंने आपको अभी बताया, पीछे हटा के देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये फ्राई हो चुके हैं, मैं इन्हें भी निकालने वाली हूँ प्लेट में। तो आपको वीडियो अच्छी लग रही है या फिर जो भी है, आप कैसे बनाते हैं, और मैंने बिल्कुल सिंपल तरीका बताया है, टेस्ट बहुत ही बढ़ के आने वाला है। यहाँ पे मैंने फिर से ले लिया है दूसरी कढ़ाई को और मैंने रख दिया है इसे फ्लेम पे। रखने के बाद तेल में मैंने जीरा मैंने कर लिया है गोल्डन ब्राउन, उसके बाद प्याज गोल्डन ब्राउन की, उसके बाद मैं एक हरी मिर्च भी थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी इसमें और थोड़ा सा इसे चम्मच चमचे से चला लेंगे। ये जो मैंने मसाला पीसा था आपको दिखाया है वही डाल दिया है और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है बस, और कुछ नहीं। चुटकी भर आप इसमें हींग और डाल सकते हैं। और यहाँ पे हल्के हल्के हाथ से एक दो बार आप बीच बीच में देख देख के एक दो बार बस, ज़्यादा नहीं, ऐसे ढक ढक के और एक दो बार देख के लो फ्लेम पे पकाएं आप। इस तरह के मसाले को देखिए बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है इसका। जैसे कि आप जानते ही होंगे और आप खाते भी होंगे, आपकी मम्मी और बनाती होंगी और पहले सिलबट्टे पे पीस के बनाते थे या फिर मिक्सी में पीस के बनाएं, एक दो पॉइंट स्वाद घट जाता है मिक्सी में अगर पीसते हैं, सिलबट्टे में पीसते हैं तो भी सेम सा ही लगता है मुझे, तो एक दो पॉइंट घटता बढ़ता होगा स्वाद।
सिलबट्टे पे मेहनत ज़्यादा होती है तो सिलबट्टे पे स्वाद भी थोड़ा बढ़ सकता है, एक दो पॉइंट वो तो होता ही है। तो वैसे ही आप तेल देखिए छोड़ रहा है मसाला। मसाले में से तेल अलग होना चाहिए। अब हमारे मसाले ने तेल छोड़ दिया है। हमने इसमें अपने कोफ्ते सारे डाल दिए हैं कुछ तोड़ के, क्योंकि कच्चे खा लिए थे थोड़े फ्राई करने के बाद, और पानी डाल दिया है। पानी डालने के बाद हमें आज थोड़े सूखे सूखे चाहिए थे, ज़्यादा सूखे भी नहीं और ज़्यादा पानी वाले भी नहीं। तो यहाँ पे मैंने पानी उसी हिसाब से डाला था और यहाँ पे मैंने 20 से 25 मिनट पकाया है। पानी मैंने काफ़ी डाला था, पका लिया। पानी सब्ज़ी का अच्छा से पकना चाहिए। यहाँ पे मैंने हरे धनिए को गार्निश कर लिया और पहले भी थोड़ा डाल दिया। लीजिए यहाँ पे हरी मिर्च या फिर आ, कोई भी सलाद के साथ आप खा सकते हैं। यहाँ पे सब्ज़ी हमारी कोफ्ते की एकदम तैयार है और ज़्यादा देर भी नहीं लगी है। मिनटों में ये सब्ज़ी तैयार है। सूखी हुई जो सब्ज़ी हो जाती है उसकी आप इस तरह से, और जो कोई और सब्ज़ी होती है उसकी अलग ट्रिप्स होती है बनाने की। इस तरह से मैंने सूखे हुए घिया को इस्तेमाल कर लिया है। वो सूख रहा था, चार से पाँच दिन का हो रहा था, तो मैंने घिया कस में करके और फ्राई करने के बाद ये इस्तेमाल हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने रोटियाँ भी बना ली थी, लीजिए खाइए और देखिए एकदम सॉफ्ट है, मैं आपको दिखा दे रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी हो या जैसी भी लगी हो कमेंट में बताएँ।